Hi everyone, StudyIQ के लर्निंग प्लेटफॉर्म पे आप सबका स्वागत है। आज के लेक्चर में हम लोग हिमाचल प्रदेश के अगस्त 2022 के करंट अफेयर्स का फर्स्ट पार्ट कवर करेंगे, जिसमें हम हिमाचल प्रदेश स्पेसिफिक न्यूज़ को कवर करेंगे और एमसीक्यू का पैटर्न होगा डिस्कशन का। मेरा नाम है रवनीत कौर। शुरू करते हैं लेक्चर को। सबसे पहला क्वेश्चन है आपका एक बुक के बारे में। बुक का जो नाम है वो है doctor Jaswant Singh Parmar mass leader an apostle of honesty and integrity. आपको बताना है कि ये जो बुक है ये किसके द्वारा रिलीज की गई है। क्वेश्चन में ही एक और इंफॉर्मेशन है कि इस बुक के अगर आपसे ऑथर पूछ लिए जाएं तो ऑथर है डॉक्टर राजेंद्र राजेंद्र अत्री। राजेंद्र अत्री जी के द्वारा ये बुक लिखी गई है। डॉक्टर यशवंत सिंह जी के बारे में आपने हिमाचल की हिस्ट्री में पढ़ा होगा, स्टैटिक पोर्शन में आपके ये लिंक होते हैं। सो, किताब आपको बताना है रिलीज किसके द्वारा की गई है। ऑप्शंस है prime minister, chief minister, governor या फिर चीफ सेक्रेटरी। करेक्ट आंसर होगा chief minister. Chief minister Himachal Pradesh के श्री जयराम ठाकुर जी के द्वारा इस बुक को रिलीज किया गया। राइटर है राजेंद्र अत्री और बुक है जसवंत सिंह परमार जी के ऊपर। डॉक्यूमेंट्री फिल्म जो है डॉक्टर परमार जी के ऊपर उसको भी डिस्प्ले किया गया था ऑलरेडी। ये जो डॉक्यूमेंट्री फिल्म है इनकी लाइफ के ऊपर, इसको information and public relation department के द्वारा डिस्प्ले किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है Himachal Pradesh tourism development corporation के बारे में। कौन से नंबर का foundation day Himachal Pradesh tourism development corporation का रिसेंटली सेलिब्रेट किया गया था? आपके ऑप्शंस हैं थर्टीएथ, फोर्टियथ, सेवेंटी फिफ्थ या फिर फिफ्टियथ। आंसर होगा फिफ्टियथ। पचासवें नंबर का हमने foundation day Himachal Pradesh tourism development corporation का सेलिब्रेट किया। चीफ मिनिस्टर श्री राम जी ठाकुर श्री राम ठाकुर जी इस मौके पे प्रेजेंट थे और ये शिमला में आपका सेलिब्रेशन जो था फाउंडेशन सेरेमनी का ये कंडक्ट किया गया था। Next question is about the chief minister research promotion scheme. आपको बताना है कि एनुअली जो रिसर्च स्कॉलर होते हैं इस स्कीम में इनरोल, उनको कितनी स्कॉलरशिप प्रोवाइड की जाती है। ये स्कॉलरशिप हिमाचल प्रदेश की गवर्नमेंट के द्वारा दी जाती है। आपके ऑप्शंस हैं छत्तीस हजार रुपये सालाना, तीस हजार रुपये सालाना, बत्तीस हजार रुपये सालाना या फिर चौंतीस हजार रुपये ईयरली। आंसर होगा आपका थर्टी सिक्स थाउजेंड। छत्तीस हजार साल की scholarship CM research promotion scheme के अंतर्गत दी जाती है। अगर क्वेश्चन आए कि सीएम रिसर्च प्रमोशन स्कीम कौन सी स्टेट गवर्नमेंट की है तो आपका आंसर होगा हिमाचल प्रदेश।
इसको मुख्यमंत्री शोध प्रोत्साहन योजना के नाम से भी पूछा जा सकता है। तो ये हिमाचल प्रदेश गवर्नमेंट की स्कीम है। अब ये जो फेलोशिप है छत्तीस हजार रुपये सालाना होती है। इस स्कीम या योजना के अंतर्गत तीन साल के लिए ये फेलोशिप या थर्टी सिक्स थाउजेंड जो है ईयरली वो दिया जाता है। एलिजिबल जो रिसर्च स्कॉलर होते हैं उनको तीन हजार रुपये महीना दिया जाता है और इसी हिसाब से बारह महीने का कितना होना छत्तीस हजार रुपये, तो छत्तीस हजार रुपये साल का दिया जाता है और ये तीन साल के लिए वैलिड होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है हिमाचल प्रदेश के इंटरनेशनल वेट लिफ्टर विकास ठाकुर के बारे में। सबसे पहले तो आपको क्वेश्चन में यही क्लियर करना है कि विकास ठाकुर अगर आपसे पूछे जाएं कि किस खेल से संबंधित हैं तो ये वेट लिफ्टिंग से संबंधित हैं। रिसेंटली कॉमनवेल्थ गेम्स 2022 में इनके द्वारा कौन सा मेडल जीता गया ये आपको बताना है। सो, आपके ऑप्शंस हैं silver medal, gold medal, bronze medal या फिर none of the above. Answer इसका होगा सिल्वर मेडल। तो ध्यान रखेंगे विकास ठाकुर जी जो कि वेट लिफ्टर हैं, हिमाचल प्रदेश से बिलोंग करते हैं, अगर स्टेट पूछी जाए। इन्होंने कॉमनवेल्थ गेम्स में सिल्वर मेडल जीता और कॉमनवेल्थ गेम्स आपकी इस बार बर्मिंघम में हुई थी, यूके में। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है कि विकास ठाकुर जी जिन्होंने सिल्वर मेडल कॉमनवेल्थ गेम्स में जीता है जो कि बर्मिंघम में हुई थी कंडक्ट, वो हिमाचल प्रदेश के किस डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करते हैं? तो देखिए ये क्वेश्चन भी काफी इंपॉर्टेंट है। हिमाचल प्रदेश से तो वो हैं लेकिन पर्टिकुलरली किस डिस्ट्रिक्ट से हैं ये एचपी स्पेसिफिक क्वेश्चन बना के पूछा जा सकता है। आपके ऑप्शंस हैं ऊना, हमीरपुर, शिमला या फिर कांगड़ा। इसका करेक्ट आंसर होगा वो हमीरपुर डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करते हैं। इन्होंने कॉमनवेल्थ गेम्स 2022 में 346 केजी का टोटल वेट लिफ्ट किया। This is important information जो आपको ध्यान रखनी है। इसके अलावा इन्होंने हाईएस्ट वेट 155 केजी का स्नैच में लिफ्ट किया था, 191 केजी का क्लीन और जर्क में लिफ्ट किया। और एक चीज और ध्यान रखेंगे कि फिजी के रैनी बॉगी के साथ ये थर्ड नंबर पे थे after the snatch round. Clean और जर्क राउंड में इन्होंने 187 केजी का वेट लिफ्ट किया था फर्स्ट अटेम्प्ट में। फिजी लिफ्टर के पास जो लोड था वो 2 केजी का था। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है हिमाचल प्रदेश की मार्शल आर्ट प्लेयर के बारे में, जिनका नाम है मधु कुमारी। तो अगर मधु कुमारी जी पूछी जाए कौन से खेल से संबंधित हैं तो मार्शल आर्ट से। इन्होंने इंटरनेशनल पेंचाक सिलाट कंपटीशन में 70 केजी का वेट जो है उसमें विजय हासिल की है। कौन सा मेडल इन्होंने इसमें जीता है ये आपको बताना है। आपके ऑप्शंस हैं gold medal, silver medal, none of the above या फिर ब्रॉन्ज मेडल। इसका करेक्ट आंसर होगा ब्रॉन्ज मेडल।
अब देखिए मधु कुमारी जी मार्शल आर्ट से संबंधित हैं, आपको ये पता लगा। हिमाचल प्रदेश से बिलोंग करती हैं, ये भी पता लगा। इंटरनेशनल पेंचांग सिलाट कंपटीशन अगर पूछा जाए कहाँ पे हुआ था, तो ये मलेशिया में हुआ था। इन्होंने कितने कैटेगरी में विजय हासिल की है? 70 केजी के वेट में। सो ये मलेशिया में कंडक्ट हुआ था। ब्रॉन्ज मेडल इन्होंने 70 केजी वेट की कैटेगरी में जीता है। कई बार देखिए इंटरनेशनल जो आपके कंपटीशन हुए होते हैं जिनमें हिमाचल प्रदेश के किसी प्लेयर ने कुछ अचीवमेंट हासिल की है, तो उसमें क्या होता है आपसे पूछ लिया जाता है वो कंपटीशन का वेन्यू। इसलिए आपको ये कंपटीशन अगर नहीं भी इम्पोर्टेंट है इन जनरल, तो स्पेसिफिकली हिमाचल प्रदेश के कॉन्टेक्स्ट में ध्यान रखने होते हैं, क्योंकि वहाँ का प्लेयर अगर पार्टिसिपेट कर रहा है और कुछ जीता है उन्होंने वहाँ से, तो इसलिए हमारे लिए थोड़ा हिमाचल स्पेसिफिक न्यूज़ बन जाती है। This question is very important. आपको बताना है हिमाचल प्रदेश का कौन सा ऐसा पुलिस स्टेशन है जो रिसेंटली सेंट्रल गवर्नमेंट के एम्बिशियस प्रोजेक्ट CCTNS की रैंकिंग में फर्स्ट आया है। सबसे पहले तो इसमें आपको ये इन्फॉर्मेशन क्लियर हुई है कि पूरे ऑल ओवर इंडिया में CCTNS ranking जो हुई थी उसमें हिमाचल प्रदेश का डिस्ट्रिक्ट है जिसने टॉप किया है। अगर स्टेट पूछा जाए तो हिमाचल प्रदेश होगा। अब वो डिस्ट्रिक्ट कौन सा है, यानी कि वो पुलिस स्टेशन कौन सा है जिसने पर्टिकुलरली टॉप किया है, ये आपको बताना है। आपके ऑप्शंस हैं कुल्लू, किन्नौर, चंबा या फिर Shimla. Your answer will be Shimla. So Shimla ने टॉप किया है इन दिस CCTNS ranking जो कि सेंट्रल गवर्नमेंट ने रिलीज करी है। हिमाचल प्रदेश ने अपने सारे पुलिस स्टेशंस की रैंकिंग खुद से भी जारी करी थी। जैसे कि देखा था कि हर एक पुलिस स्टेशन क्राइम को कितना प्रिवेंट कर रहा है, किस तरीके के प्रोएक्टिव मेजर्स ले रहा है। प्रोएक्टिव मेजर्स होता है पहले से ही क्राइम को भांपते हुए उसको होने से रोक लेना। एंटी सोशल एलिमेंट्स के अगेंस्ट कैसे पुलिस स्टेशन काम कर रहा है, एफआईआर और जो दूसरे पैरामीटर्स होते हैं एक इफेक्टिव पुलिस स्टेशन की फंक्शनिंग के, उन पे उनकी परफॉर्मेंस कैसी है। सेंट्रल गवर्नमेंट के एम्बिशियस प्रोजेक्ट CCTNS में कैपिटल पुलिस स्टेशन ढाली जो है आपका, उसने ओवरऑल फर्स्ट पोजीशन पूरे स्टेट में हासिल करी है। ये आपका शिमला में ही लोकेटेड है। इसके अलावा चाउवाड़ी पुलिस स्टेशन जो चंबा का है वो नंबर दो पे है। अब देखिए आपको ये लग रहा होगा कि पूरे ऑल ओवर इंडिया में तो हिमाचल प्रदेश का डिस्ट्रिक्ट है टॉप पे, फिर हम सेकेंड नंबर पे भी क्यों बात कर रहे हैं कि वो भी हिमाचल का डिस्ट्रिक्ट है। तो पूरे स्टेट में कौन कौन सा पुलिस स्टेशन किस रैंकिंग में है हम उसकी डिस्कशन कर रहे हैं। और अक्रॉस द इंडिया तो हम समझ गए कि हिमाचल प्रदेश का पुलिस स्टेशन ही है जो कि ढाली है शिमला में। और उसके बाद आपका अगर स्टेट स्पेसिफिक और देखेंगे तो चाउवाड़ी पुलिस स्टेशन नंबर टू पे है, कांडाघाट पुलिस स्टेशन सोलन में जो है वो नंबर थ्री पे है। ढाली पुलिस स्टेशन इसके जो नंबर या फिर मार्क्स कह लीजिए वो 28.41 आए हैं, जिसमें इन्होंने फर्स्ट रैंक हासिल किया।
Next question is about the Swachh Survekshan. City council Himachal Pradesh का कौन सा है जिसने कि स्वच्छ सर्वेक्षण में पूरे राज्य में पहला स्थान हासिल किया? अब यहाँ पे हम पूरे राज्य की बात कर रहे हैं, इंडिया की बात नहीं कर रहे, ये चीज ध्यान रखनी है। स्वच्छ सर्वेक्षण आप सबको पता होगा, स्वच्छता या फिर हाइजीन के पैरामीटर को ध्यान में रखते हुए इवैल्यूएट करता है चीजों को। हिमाचल प्रदेश के पूरे राज्य में आपको वो सिटी काउंसिल बताना है जिसने इसमें अच्छा परफॉर्म किया और पहला स्थान हासिल किया। आपके ऑप्शंस हैं मनाली, किन्नौर, कांगड़ा या फिर हमीरपुर। इसका करेक्ट आंसर होगा आपका मनाली। ये क्लीनलीनेस का एक सर्वे था जिसमें मनाली म्युनिसिपल काउंसिल जो है उसने हिमाचल प्रदेश की बाकी सारी लोकल बॉडीज से ज़्यादा अच्छा परफॉर्म करके फर्स्ट प्लेस हासिल किया है। अब देखिए, अगर मनाली ने स्वच्छ सर्वेक्षण में अच्छा किया है तो कुछ ऐसे पैरामीटर्स या कुछ ऐसे एस्पेक्ट्स होंगे जिसमें मनाली ने अच्छा रैंक हासिल किया है, अचीवमेंट करी। जैसे कि अगर हम पार्किंग की बात करते हैं तो उसमें अचीवमेंट की है इन्होंने। सैनिटेशन में मनाली काफ़ी साफ सुथरा है, टॉयलेट फैसिलिटी बहुत नीट एंड क्लीन है, सीवरेज की कनेक्टिविटी काफ़ी एफिशिएंट है। इसलिए मनाली जो है वो आपका फर्स्ट सिटी काउंसिल भी बना है जिसने ओडीएफ प्लस प्लस यानी कि डबल प्लस का दर्जा हासिल किया है। देखिए, ओडीएफ जो होता है ओपन डिफिकेशन फ्री, वो सिंपली होता है कि आप ओपन में मतलब शौच तो नहीं जा रहे हैं। ओडीएफ प्लस प्लस में क्या होता है कि आप ओपन में तो डिफिकेशन का सोल्यूशन दे ही रहे हैं कि आपको ओपन में शौच नहीं जाना है, इसके साथ साथ वहां पे सीवेज ट्रीटमेंट पे, कूड़ा कचरा मैनेजमेंट पे भी बहुत अच्छा ध्यान दिया जाता है। इसीलिए मनाली ने हर एक, आप कह, कह सकते हैं हर एक डायमेंशन में अच्छा काम करते हुए ओडीएफ प्लस प्लस का दर्जा हासिल किया। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है अरण्या ठाकुर जी के बारे में। हिमाचल प्रदेश टेक्वांडो प्लेयर हैं ये, आप देख सकते हैं ये आपका टेक्वांडो होता है। इसमें अरण्या ठाकुर जी के द्वारा वर्ल्ड टेक्वांडो चैंपियनशिप में कौन सा मेडल हासिल किया गया? आपके ऑप्शंस हैं gold medal, silver medal, bronze medal या फिर ऑल ऑफ द अबव. इसका आंसर होगा सिल्वर मेडल। और अगर क्वेश्चन आए अरण्या ठाकुर किस खेल से संबंध रखती हैं तो टेक्वांडो प्लेयर हैं, मैं आपको बता चुकी हूँ। इनकी एज केवल चौदह साल है, ये आपको ध्यान रखना है। और वर्ल्ड टेक्वांडो चैंपियनशिप में इन्होंने ना केवल हिमाचल प्रदेश को बल्कि पूरे कंट्री को भी प्राउड फील करवाया है। इन्होंने जो अपनी विजय हासिल की है वो ऑस्ट्रिया के अगेंस्ट करी है। ऑस्ट्रिया की खिलाड़ी सोफिया जो है राउंड थर्टी टू में इनके साथ कम्पीट कर रही थी। 55 केजी की कैटेगरी में कंपटीशन चल रहा था जिसमें इन्होंने विजय हासिल करी। राउंड 16 में ऑलरेडी इन्होंने चाइनीज प्लेयर को भी हराया। इसके अलावा कनाडा में इन्होंने क्वार्टर फाइनल्स भी खेला है, ग्रीस में ये सेमीफाइनल्स में भी अपनी विजय हासिल कर चुकी हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका वर्ल्ड हेल्थ स्टैटिस्टिक्स 2022 के बारे में है।
सबसे पहली चीज़ अगर पूछी जाए कि ये स्टैटिस्टिक्स किसने रिलीज़ किए, तो वर्ल्ड लेवल के हैं, हेल्थ से रिलेटेड हैं, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने इन्हें रिलीज़ किया है। क्वेश्चन इज, Himachal Pradesh की लाइफ एक्सपेक्टेंसी रेट कितनी है अकॉर्डिंग टू दिस स्टैटिस्टिक्स जो कि रिसेंटली WHO ने रिलीज किए। आपके ऑप्शंस हैं 71.1 इयर्स, 73.1 इयर्स, 75.1 इयर्स या फिर 72.1 इयर्स। आंसर आपका होगा 73.1 इयर्स। एक और चीज आपको ध्यान रखनी है, life expectancy rate I hope आपको पता होगा कि वहां पे जो एवरेज में अगर हम सारे लोगों को देखते हैं तो वो कितना लंबा जीते हैं, कहाँ किस एज तक जीते हैं। तो 73.1 इयर्स लाइफ एक्सपेक्टेंसी Himachal Pradesh की पाई गई है। और यहाँ पे ये रिपोर्ट में एक खासा अनुभव देखा गया कि जो वुमेन की लाइफ एक्सपेक्टेंसी या एवरेज एज कह लीजिए वो Himachal Pradesh में इम्प्रूव हो रही है। Average age of a person in Himachal was 72.9। पहले ये 72 साल के आसपास हुआ करती थी 2016 में, जो कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के सैंपल रजिस्ट्रेशन सिस्टम का डाटा है। फिर अब 2022 में जब हम देख रहे हैं तो ये 73.1 हुई है, यानी कि थोड़ी सी इंक्रीज हुई है। इससे ये समझ आ रहा है कि लोगों का इनकम, स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग कह लीजिए, वो इम्प्रूव हो रहा है, हो रहा है। हेल्थ पैरामीटर्स अच्छे चल रहे हैं, जिस वजह से हिमाचल में जो लोग रह रहे हैं उनकी जो एवरेज एज है या लाइफ एक्सपेक्टेंसी है वो राइज हुई है। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है एशियन राफ्टिंग चैंपियनशिप के बारे में, and this is again very important question. पहली बार ब्यास रिवर की जो वेव्स हैं उसमें आपका एशियन राफ्टिंग चैंपियनशिप कंडक्ट किया जाएगा। आपको वो लोकेशन बतानी है या फिर आप कह सकते हैं वो प्लेस बताना है जिस जगह पे ये स्टार्ट होगा, और ये 16 सितंबर से स्टार्ट होगा जो कि अब हो चुका है। आपके ऑप्शंस हैं शिमला, मनाली, बिलासपुर या फिर नन ऑफ these. Answer होगा आपका मनाली। एशियन राफ्टिंग चैंपियनशिप अगर पूछा जाए कि इस बार कौन सी रिवर की वेव्स में हो रही हैं तो ये ब्यास में, ठीक है। डेट मैं आपको बता चुकी हूँ और आपकी जगह है मनाली। ये ब्यास रिवर कुल्लू में 16 सितंबर से शुरू होंगी। 25 टीम्स बेसिकली इसमें पार्टिसिपेट कर रही हैं जो कि मेन और वुमेन दोनों कैटेगरीज की हैं। 20 किलोमीटर की रेस कोर्स जो है वो रायसन से लेके बबेली तक कंडक्ट की जाएगी। वर्ल्ड राफ्टिंग फेडरेशन और इंडियन राफ्टिंग एसोसिएशन इस इवेंट के पीछे माने जा रहे हैं जो कि कंडक्ट करवाएंगे। कुल्लू के डिप्टी कमिश्नर आशुतोष गर्ग जी का कहना है कि Himachal Pradesh की टीम भी इसमें पार्टिसिपेट करेगी। 25 टीम्स तो आपकी आ ही रही हैं, इसमें Himachal Pradesh भी पार्टिसिपेट करेगा। ओपनिंग सेरेमनी कहाँ होगी? मनाली में। क्लोजिंग सेरेमनी होगी 25 सितंबर को कुल्लू में। मोर देन 100 प्लेयर्स इसमें पार्टिसिपेट करेंगे और स्टेट यानी कि Himachal Pradesh is very please कि Himachal Pradesh को उनको होस्ट करने का मौका मिल रहा है।
अब देखिए बहुत सारे प्लेयर्स आएंगे, टीम्स आएंगी, तो डेफिनेटली हिमाचल प्रदेश का टूरिज्म भी प्रमोट होगा। इंडियन राफ्टिंग एसोसिएशन के प्रेसिडेंट शौकत सिकंदर जो है, इनका ये कहना है कि इससे पंद्रह हाई क्वालिटी फ्रेंच राफ्ट्स हमने इवेंट के लिए इंपोर्ट भी किए हैं। तो आप समझ सकते हैं तैयारियों के लिए फ्रेंच से हम लोगों ने अलाई करके इंपोर्ट किया है जो भी चाहिए उसके लिए। रिवर राफ्टिंग और दूसरे जो वाटर स्पोर्ट होते हैं वो स्टेट में रेनी सीजन्स में बैन होते हैं, मतलब पंद्रह सितंबर सितंबर तक वो कंडक्ट नहीं किए जा सकते। इसीलिए पंद्रह सितंबर के बाद जब रेनी सीजन थोड़ा रिट्रीव कर जाएगा उस टाइम के बाद चैंपियनशिप स्टार्ट होगी। बैन हर साल ही इम्पोज किया जाता है क्योंकि वाटर लेवल किसी भी रिवर का हो वो डेंजरस मैनर में राइज करना शुरू कर जाता है। अब कुल्लू में इसकी क्लोजिंग सेरेमनी है, मनाली में स्टार्टिंग है आपका, है ना, ओपनिंग सेरेमनी है। तो ये जगह इसलिए चुनी गई है क्योंकि कुल्लू जो है वो ऑलरेडी पॉपुलर मैनर में एक राफ्टिंग डेस्टिनेशन है। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट चीज है कि ये फर्स्ट टाइम हो रहा है कि यहाँ पे एक इंटरनेशनल चैंपियनशिप कंडक्ट हो रही है। सो, यहाँ पे ऑल अक्रॉस द वर्ल्ड आके 25 टीम्स पार्टिसिपेट करेंगी। हिमाचल का टूरिज्म कह लीजिए इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म पे जाके थोड़ा राइज करेगा और कुल्लू इसका मतलब आप बोल सकते हैं गढ़ बनेगा जो कि ऑलरेडी राफ्टिंग के लिए फेमस है। सपोज कीजिए अगर यहाँ पे टीम्स आ रही हैं, कंपटीशन कंडक्ट हो रहा है, तो उनको समझ आएगा कि हिमाचल प्रदेश में कुल्लू में राफ्टिंग अच्छी होती है। तो आगे बिना कंपटीशन के भी वो या उनके रिलेटिव्स, फैमिलीज जो भी होते हैं वो उनको बताएंगे कि हिमाचल में यहाँ पे राफ्टिंग होती है। तो इस जगह से यहाँ का टूरिज्म गेन करेगा आगे चल के। नेक्स्ट आपको बताना है कि चीफ मिनिस्टर जयराम ठाकुर जी के द्वारा कितनी नई इनोवा टैक्सीज को स्मार्ट सिटी शिमला को सौंपा गया है और ये किस स्कीम के अंतर्गत किया गया है? राइड विद प्राइड स्कीम। ये हिमाचल रोड ट्रांसपोर्ट कॉरपोरेशन को इनोवा टैक्सीज दी गई हैं और ये शिमला से, जो शिमला सिटी है वहां के लोगों के कंफर्ट के लिए ड्राइव करेंगी। वहां पे आपके ऑप्शंस हैं कि सोलह टैक्सीज हैं, अठारह टैक्सीज हैं, बीस टैक्सीज हैं या फिर बाईस टैक्सीज हैं। आंसर होगा आपका सिक्सटीन। सिक्सटीन नई Innova taxis smart city Shimla को राइड विद प्राइड स्कीम के अंतर्गत प्रोवाइड की गई हैं और वहां पे हिमाचल रोड ट्रांसपोर्ट कॉरपोरेशन इसको शिमला सिटी में लोगों के लिए ड्राइव करेगा। अठारह टैक्सीज हैं बेसिकली जो रेजिडेंट ऑफ शिमला के लिए राइड विद प्राइड स्कीम के अंतर्गत चलाई जा रही हैं। व्हीकल की वर्थ अगर बोली जाए तो दो पॉइंट नौ एक करोड़ है। और स्मार्ट सिटी शिमला प्रोजेक्ट जो है इसके अंतर्गत हम सिटी को स्मार्ट बना रहे हैं, वहाँ के लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा सुविधाएं जो हैं वो प्रदान कर रही हैं। एडिशन जो है टैक्सीज का होने से रेजिडेंट्स को काफ़ी बेनिफिट होगा, खास करके एल्डरली लोगों को, फिजिकली चैलेंज लोगों को और टूरिस्ट को भी सुकून रहेगा। सीएम जी का जो चीफ मिनिस्टर उनका ये कहना है कि राइड विद प्राइड टैक्सीज जो हैं वो ऑलरेडी एचआरटीसी के अंडर ऑपरेट कर रही हैं और more than three thousand commuters service को शिमला में हर दिन यूज करते हैं, इसीलिए टैक्सीज का नंबर इंक्रीज किया गया है।
अपार्ट फ्रॉम 18 टैक्सीज, 12 टेम्पूज और 20 इलेक्ट्रिक बसेस को भी सैंक्शन किया गया है जो कि एचआरटीसी के अंडर ही ऑपरेट करती हैं। ये पब्लिक के कम्यूटेशन को थोड़ा सा कन्वीनियंट बनाने का एक साधन है। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है कि सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा हिमाचल प्रदेश को जल जीवन मिशन की अचीवमेंट के लिए कितना फुल फाइनेंशियल सपोर्ट दिया गया था। आपके ऑप्शंस हैं ग्यारह सौ चौवालीस पॉइंट नौ चार करोड़, बारह सौ चौवालीस पॉइंट नौ चार करोड़, तेरह सौ चौवालीस पॉइंट नौ चार करोड़ या फिर none of these. Already Himachal Pradesh ने जल जीवन मिशन में बहुत अच्छी अचीवमेंट्स हासिल करी हैं। ये फुल फाइनेंशियल सपोर्ट की वजह से भी रहा है और खुद हिमाचल प्रदेश के भी कुछ एफर्ट्स जो हैं, एक्स्ट्रा एफर्ट्स, वो पुट किए गए हैं। इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर थ्री, तेरह सौ चौवालीस पॉइंट नौ चार करोड़ का फाइनेंशियल सपोर्ट सेंट्रल गवर्नमेंट ने जल जीवन मिशन के अंतर्गत हिमाचल प्रदेश को प्रोवाइड किया है। जल जीवन मिशन क्या है, इसके क्या ऑब्जेक्टिव्स हैं, मैं आपको ऑलरेडी बहुत बार बहुत बार बता चुकी हूँ। इसके तहत हम साल 2024 तक पाइप्ड वाटर सप्लाई को रूरल हाउस होल्ड्स तक पहुंचाने की कोशिश कर रहे हैं। इसमें ग्रामीण इलाकों के जो घर हैं वहां पे पाइप्ड वाटर सप्लाई दी जाएगी। हर घर हर घर जल से नल, नल से जल जो है वो इसका बेसिकली लोगो है। आपको इसका अचीवमेंट ईयर ध्यान रखना है, 2024 टारगेट किया गया है। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है इनक्यूबेटेड लैंडस्लाइड मॉनिटरिंग सिस्टम के बारे में। रिसेंटली ये जो सिस्टम है इसको आईआईटी मंडी ने डेवलप किया था। इसके लिए इनको बेस्ट एंटरप्रेन्योरशिप अवार्ड 2022 में एक अवार्ड भी दिया गया। वो कौन से नंबर का अवार्ड है ये आपको बताना है। ऑप्शंस हैं first award, second award, third award या फिर none of these. Correct answer होगा थर्ड अवार्ड। अगर क्वेश्चन इस तरीके से आए कि इनक्यूबेटेड लैंडस्लाइड मॉनिटरिंग सिस्टम कौन से आईआईटी का अचीवमेंट है तो आंसर होगा आईआईटी मंडी। और इनको बेस्ट एंटरप्रेन्योरशिप अवार्ड 2022 में थर्ड प्लेस हासिल हुआ है। अब ये जो लैंडस्लाइड मॉनिटरिंग सिस्टम है आईआईटी मंडी का, ये काम किस तरीके से करता है ये आप समझ सकते हैं। बेसिकली ये सॉइल मूवमेंट के बारे में बताता है। जैसे अगर सॉइल खिसकने लगती है लैंडस्लाइड के लिए तो ये हूटर या फिर ब्लिंकिंग स्टार्ट कर देता है। और ये जो ब्लिंकिंग और हूटरिंग है ये रोड के एरिया में ही हमेशा प्लेस होती है। फिर ये टेक्स्ट मैसेज के थ्रू आपको मैसेज भी पहुंचा देता है। ये जो सिस्टम है ये रेनफॉल का अलर्ट भी देता है एडवांस में ही कि कितनी बारिश होने वाली है। अगर रेनफॉल 5 mm से ज़्यादा होने की संभावना है तो ये उसका अलर्ट जारी कर देता है। लैंडस्लाइड को हमेशा 10 मिनट होने से पहले ही प्रिडिक्ट किया जा सकता है सॉइल की मूवमेंट को जज करते हुए।
इसके अलावा ये जो सिस्टम है ये एक्सट्रीम वेदर इवेंट्स को भी प्रिडिक्ट कर सकता है, फॉर एग्जांपल क्लाउड बर्स्टिंग। इसके लिए ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और मशीन लर्निंग की टेक्नोलॉजी को यूज करता है। This is very very important monitoring system जो कि हिमाचल के लिए नेसेसरी था, क्योंकि रिसेंटली हिमाचल प्रदेश में अगर आपने वीडियो भी देखा होगा लैंडस्लाइड हुआ था, उससे बहुत नुकसान भी हुआ। तो लैंडस्लाइड की एक्टिविटीज़ को हम रोक तो नहीं सकते हैं, लेकिन उससे बचने के लिए हमें पहले ही तैयारी करनी होगी। तो उसको प्रिपेयर्डनेस बोल सकते हैं अंडर द डिजास्टर मैनेजमेंट, जो कि ये सिस्टम प्रोवाइड करता है। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है स्वच्छ विद्यालय पुरस्कार के बारे में। आपको बताना है कि हिमाचल के कितने ऐसे स्कूल्स हैं जिनको हिमाचल प्रदेश गवर्नमेंट ने स्वच्छ विद्यालय पुरस्कार के लिए सेलेक्ट किया है, और ये जो पुरस्कार हैं इसको मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन के द्वारा बांटा जाएगा। अगर पूछा जाए स्वच्छ विद्यालय पुरस्कार किसकी इनिशिएटिव है, तो ये मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन की इनिशिएटिव है। इसमें हिमाचल प्रदेश के कितने स्कूल्स सेलेक्ट हुए हैं ये आपको बताना है। आपके ऑप्शंस हैं 21 स्कूल्स, 22 स्कूल्स, 24 स्कूल्स या फिर 25 स्कूल्स। इसका करेक्ट आंसर होगा आपका 22 स्कूल्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका न्यू साइबर पुलिस स्टेशंस के बारे में। आपको बताना है हिमाचल प्रदेश के कौन से या कितने प्लेसेस में नए साइबर पुलिस स्टेशंस बनाए जाएंगे। ऑप्शंस है मंडी में, धर्मशाला में, बोथ वन एंड टू या none of these. Correct answer होगा बोथ वन एंड टू। मंडी और धर्मशाला में ये साइबर पुलिस स्टेशंस बनाए जाएंगे। इनका ऑब्जेक्टिव इनके नाम से ही आपको क्लियर हो जाना चाहिए कि साइबर पुलिस स्टेशन बेसिकली आपको साइबर सिक्योरिटी प्रोवाइड करेगा, और अगर आपके आपको साइबर थ्रेट आता है तो उसके रिगार्डिंग आप कंप्लेंट करना चाहते हैं, सिक्योरिटी फीचर में आपकी कुछ इंटरवेंशन लग रही है उसकी आपको कंप्लेंट करनी है, तो ये हमेशा आपको असिस्ट करने के लिए वहां पे रहेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका पुलिस मेडल के बारे में। प्रेसिडेंट पुलिस मेडल भी इन्हें कहा जाता है, बेसिकली प्रेसिडेंट के द्वारा इनको दिया जाता है। हिमाचल प्रदेश पुलिस के कितने ऑफिसर्स हैं जिनको सेवेंटी सिक्स्थ इंडिपेंडेंस डे के मौके पे ये पुलिस मेडल दिए गए? ऑप्शंस हैं दो, तीन, चार या फिर पांच। इसका करेक्ट आंसर होगा आपका चार। Superintendent of police Solan Virendra Sharma जो हैं इनको president police medal distinguish service के लिए दिया गया। इसके अलावा तीन आईपीएस ऑफिसर्स हैं, आईजी कल्याण, फिर एडमिनिस्ट्रेटिव पुलिस हेडक्वार्टर में Dinesh Kumar Yadav, inspector of police Parveen Kumar, sub inspector of police Kishore Kumar, ये टीटीआर यूनिट शिमला से बिलोंग करते हैं, इनको भी पुलिस मेडल्स दिए गए। तो टोटल चार पर्सनैलिटीज हैं बेसिकली पुलिस डिपार्टमेंट से जो कि हिमाचल प्रदेश से सेलेक्ट की गई थी फॉर दिस पुलिस मेडल। अब ये पुलिस मेडल क्यों दिए जाते हैं अगर आपसे पूछा जाए तो बेसिकली जो भी पुलिस ऑफिसर्स इनोवेटिव मैनर में केस सॉल्व करते हैं या क्राइम को कंट्रोल करने के लिए अपनी जी जान लगाते हैं, उनको मोटिवेट करने के लिए, एनकरेज करने के लिए ये मेडल आपके डिसबर्स किए जाते हैं।
Next question is about chief minister Grihini Suvidha Yojana. पहली चीज अगर ये पूछ ली जाए कि ये कौन से स्टेट गवर्नमेंट की है तो this is a scheme of Himachal Pradesh. आपको बताना है कि अभी तक चीफ मिनिस्टर गृहिणी सुविधा योजना से हिमाचल प्रदेश की कितनी फैमिलीज को बेनिफिट मिल चुका है। आपके ऑप्शंस हैं 3.34 लाख, 3.74 लाख, 3.54 लाख या फिर 3.84 लाख। इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर वन, 3.34 लाख। मुख्यमंत्री गृहिणी सुविधा योजना से 3.34 लाख फैमिलीज को फ्री गैस कनेक्शन दिए गए हैं। इसके लिए हिमाचल गवर्नमेंट ने अभी तक 131 करोड़ रुपए स्पेंड किए हैं। अब देखिए इसका ऑब्जेक्टिव क्या है क्या नहीं है, ये ऑलरेडी मैंने इकोनॉमिक सर्वे में भी कवर किया था। बेसिकली जैसे उज्ज्वला योजना है, हम लोग गैस कनेक्शंस दे रहे हैं उसके तहत, उसी तरीके से ये हिमाचल प्रदेश की स्पेसिफिक स्कीम है जिसमें फ्री गैस कनेक्शन दिए जाते हैं फैमिलीज को, ताकि वो जो चूल्हा होता है जिसमें वो खाना बनाते थे, जिससे वुमेन की हेल्थ डिटीरियोरेट होती है, उस पर ना जाके वो गैस सिलेंडर पे काम कर सकें। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है रेणुका सिंह ठाकुर के बारे में। आपको बताना है कि इंडियन वुमेन क्रिकेट टीम की प्लेयर रेणुका सिंह ठाकुर जो कि हिमाचल प्रदेश से बिलोंग करती हैं, ये हिमाचल प्रदेश के किस पर्टिकुलर जगह से बिलोंग करती हैं? बर्मिंघम में कॉमनवेल्थ गेम में इनको सिल्वर मेडल मिला है। दिस इज बिग अचीवमेंट जो आपको ध्यान रखनी है। अब ये पर्टिकुलर प्लेस आप बताएंगे जिससे ये संबंध रखती हैं हिमाचल प्रदेश में। आपके ऑप्शंस हैं रोहरू, कुल्लू, कांगड़ा या फिर चंबा। इसका करेक्ट आंसर होगा आपका रोहरू। अगर क्वेश्चन इस तरीके से आए कि रेणुका सिंह ठाकुर किस खेल से संबंधित हैं, तो क्रिकेट से संबंधित हैं। इन्होंने कॉमनवेल्थ गेम में कौन सा मेडल हासिल किया? सिल्वर मेडल हासिल किया और ये रोहरू से संबंध रखती हैं। आपको ये ध्यान रखना है कि ये आईसीसी वुमेन टी ट्वेंटी रैंकिंग में अब टेन प्लेस आगे जा चुकी हैं। इन्होंने काफ़ी अच्छा परफॉर्म किया कॉमनवेल्थ गेम में, बॉलर्स की कैटेगरी में काफ़ी अच्छी बॉलिंग करती हैं ये, इसीलिए इनको ये सिल्वर मेडल भी दिया गया इनकी पर्टिकुलर अचीवमेंट के लिए, और ये रोहरू शिमला से बिलोंग करती हैं। Next question is about Rehli Mela. Himachal Pradesh के किस रीजन में ये मेला सेलिब्रेट किया गया रिसेंटली? ऑप्शंस हैं कुल्लू, चंबा, शिमला, कांगड़ा। बेसिकली ये हिमाचल प्रदेश के स्टैटिक में हिस्ट्री का ही पोर्शन है, फेस्टिवल एंड फेयर्स वाला, लेकिन आपको न्यूज़ में अगर आ जाता है तो और इम्पोर्टेंट हो जाता है, तो ये करंट अफेयर से लिंक हो जाता है। इसका जो करेक्ट आंसर है वो है आपका शिमला। शिमला में अगर पर्टिकुलर जगह पूछी जाए तो थियोग में इसको सेलिब्रेट किया गया और इसको स्टेट लेवल का दर्जा दिया गया है, यानी कि स्टेट लेवल का मेला या त्योहार बन चुका है। दिस इज अगेन इंपॉर्टेंट. इससे पहले हमने एक, एक बार करंट अफेयर किया था, उसमें मैंने आपको बताया था मिंजर फेयर के बारे में, उसको भी स्टेट लेवल फेस्टिवल का दर्जा दे दिया गया है।
नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है chief minister mobile clinic vehicle service के बारे में। कितनी असेंबली कॉन्स्टिट्यूएंसीज में CM mobile clinic vehicle service को रिसेंटली स्टार्ट किया गया? आपके ऑप्शंस हैं बारह, दस, चौदह या फिर पंद्रह। इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा दस। स्टेट लेवल का इंडिपेंडेंस डे फंक्शन सराहन सिरमौर में ऑर्गेनाइज किया गया था। इसी मौके पे 10 व्हीकल्स को chief minister mobile clinic vehicle service के अंतर्गत फ्लैग ऑफ किया गया या फिर स्टार्ट किया गया। नाम से क्लियर है, मोबाइल क्लिनिक है, यानी कि वैन पे चलते हुए क्लिनिक्स हैं जो कि रिमोट एरियाज में जाके हेल्थ रिलेटेड सर्विसेज प्रोवाइड करेंगे। Next question is about Amrit Sarovar campaign. पहली चीज तो इसका ऑब्जेक्टिव ध्यान रखेंगे। टारगेट है इसका वाटर कंजर्वेशन। इसके तहत जो भी आपके पॉन्ड्स हैं, लेक्स हैं, उनको रिजुवनेट किया जा रहा है, रेनोवेट किया जा रहा है, कुछ नई भी बनाई जा रही हैं। तो ये वाटर कंजर्वेशन को प्रमोट करने वाला कैंपेन था। हिमाचल प्रदेश के किस डिस्ट्रिक्ट ने अमृत सरोवर कैंपेन में फर्स्ट पोजीशन हासिल की है all across the country? This is again very important topic. अब यहाँ पे हम ऑल अक्रॉस स्टेट नहीं देख रहे, केवल पूरे कंट्री में ये कैंपेन चल रहा था। पूरे कंट्री में अगर पूछा जाए किस राज्य के डिस्ट्रिक्ट ने पोजीशन हासिल करी है टॉप की, तो हिमाचल प्रदेश आंसर होगा। अब वो हिमाचल प्रदेश का कौन सा पर्टिकुलर डिस्ट्रिक्ट है जिसने ये टॉप पोजीशन हासिल करी? Your options are Sirmaur, Hamirpur, Bilaspur, Shimla. इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा सिरमौर। अमृत सरोवर कैंपेन को प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी के द्वारा वाटर कंजर्वेशन के लिए पूरे कंट्री में लॉन्च किया गया। सिरमौर डिस्ट्रिक्ट ने राज्य में टॉप कर लिया है। सिरमौर ने अपना जो टारगेट था 75 अमृत सरोवर का, उसको 15 अगस्त से पहले ही अचीव कर लिया था। मंडी इसमें सेकंड है जिसने तिहत्तर अमृत सरोवर बनाए हैं इसमें या रेनोवेट किए हैं इस तरीके से वाटर कंजर्वेशन के लिए। चंबा थर्ड प्लेस में है 61 अमृत सरोवर के साथ। इसी के साथ आपका हिमाचल प्रदेश का अगस्त का फर्स्ट पार्ट जो है करंट अफेयर का वो कवर होता है। जल्द ही सेकंड यानी कि लास्ट पार्ट के साथ मिलेंगे। अगर आपकी कोई क्वेरी है तो आप इन कॉन्टैक्ट नंबर्स पे कांटेक्ट कर सकते हैं। पढ़ते रहिए। All the best. Thank you very much.